हेलो फ्रेंद्स, वेलकम बैक टू माई चैनल, मॉम सवेर, मैं हुनी दी, आज के इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं, इर्रेगुलर पीरिट्स के बारे में, वीडियो पसंद है तो प्लीज उसे लाइक शेयर जरू करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू करना ता जो हर महीने जो गैपिंग होती है, वो 21-35 दिन तक रहती है और इसका जो एक महीने की साइकल होती है, वो 3-5 दिन तक होती है, अगर नॉर्मल पीरिट्स हैं, तो वो 21-35 दिन में शुरू हो जाएंगे, लेकिन अगर कुछ बॉड़ी में इंबैलन्स या कुछ इर्रेगुल हो जाते हैं, तो उसका टाइम पीरिट्स जो होता है, वो 21-35 दिन में ना होकर बहुत आगे आने की 2-3 महीने में पीरिट्स हो रहे होते हैं, अगर हम रीजन की बात करें, एक कॉमन रीजन होता है कि प्रेगनेंसी, अगर फीमेल ने अगर प्रेगनेंसी कंसीव कर रखी है, तो ओविसली उसको पीरिट्स नहीं होंगे, लेकिन अगर फीमेल प्रेगनेंसी नहीं है, तो हो सकता है किसी और वज़े से, किसी और प्रॉब्लम के वज़े से पीरिट्स हो हैं, वो इर्रेगुलर हो गए हैं, सबसे बड़ा रीजन है इस्ट्रेस, आज कल की इतनी जादा इस्ट्रेसफुल लाइफ है, भागदोर की जिन्दगी में, जॉब हो गया, घर, बच्चे, तो फीमेल जो होती हैं, वो अपने ऊपर कम ध्यान देपाती हैं, वो सब पे तो ध्यान देती हैं, लेकिन अपने लिए खुद के लिए वो कभी टाइम ने निकालती हैं, और इत हो जाती हैं, और इंबैलेंस होने लगते हैं, इसका सीधा असर पीरेट में पढ़ता है, और जो पीरेट्स होते हैं, वो रेगुलर हो जाते हैं, फीमेल सब को पता है कि पीरेट्स जो होता है, वो कितना जादा इंपोर्टेंट है गल्स के लाइफ में, अगर पीरेट्स न इस्ट्रेस दूर रहना चाहिए, खुद पर भी ध्यान दें, ताकि जो उन्हीं periods की problem हो, ये solve हो सके. और other reason है, जैसे कि जो weight होता है, कभी-कभी एकदम से बहुत जादा बढ़ने लगता है, एकदम से कम होने लगता है, जिसकी वज़े से जो periods होते हैं, वो irregular हो जाते हैं. तो इसलिए जो birth control pills हैं, वो एक limit में ही लें, जरूरी नहीं कि आप हर टाइम birth control pills ले रही हैं, क्योंकि अगर इसका effect भी अगर किसी अच्छी चीज़ के लिए अगर आप ले रहे हैं, तो इसका कहीं न कहीं body में आपके side effect होने लगते हैं. कई पर क्या होता है, बहुत जादा बिमार रहने से या और other problem हैं, जैसे कि thyroid हो गया, diabetes हो गया, इनके विज़े से भी जो period होते हैं, वो irregular हो जाते हैं. और बहुत जादा, या तो spicy food खाने से, बहुत जादा coffee, चाए, cold drinks, यह सब लेने से भी जो periods होते हैं, वो irregular हो जाते हैं. बेटर है कि आप अपने खाने पीने में ध्यान रखिए, कुछ चीजें हैं, कुछ home remedies हैं, जिनसे भी यह problem solve हो सकती हैं. अगर आप pregnant हैं, तो बहुत अच्छी बात है, तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप प्रेगनेंसी नहीं conceive की, इसके बाद भी जो period हैं, वो irregular हो रहे हैं, तो बेटर है कि आप अपने डॉक्टर को दिखाएं, डॉक्टर आपको उस condition में hormonal pills देंगे, या छोटी मुटी कु उससे उसो खाने, उससे 3 दिन खाना होता है, तो 5-7 या 10 दिन में period खहते ही, शुडो हो जाते हैं, लेकिन यहां आगे कि महिने में भी यही चीज़ हो रही है, 2-3 महिने हो गया है, चार महिने हो गया है, हर ठाइम, हर भार आपको पीरिश्ट हो रहे हैं, वो irregular हो रहे हैं, तो उस situation में doctor treatment शुडू कर देंगे लेकिन अगर कोई भी problem नहीं है कोई भी तो better है कि hormonal pills लेने से better है कि आप कुछ home remedies या yoga exercises दे रखे होते हैं आप YouTube में देख सकते हैं बहुत सारी yoga exercises दे रखे होते हैं periods को irregular जो उनमें irregularity होती है उसको खतम करने के लिए तो आप कोशिस करिए कि pills मत लीजे क्योंकि अगर आप medicines लेते हैं तो अगर आपकी चीज़ों को अगर सही करती है आप किसी अच्छी चीज़ के लिए ले रहे हैं तो कहीं न कहीं ये बात आप भी जानते हैं कि जो hormonal pills होते हैं कि बॉड़ी में कहीं न कहीं side effect ज़रूर डालती है तो अगर आपको कोई भी problem नहीं है कोई भी disease नहीं है तो better है कि आप medicine से दूर रहके आप yoga कीजिए exercise कीजिए home remedies जैसे कि soft हो गया, अद्रक हो गया, दाल चीनी हो गया ये सब का powder बना कि यानि पानी में boil करके soft में कहते हैं anti-spass mode element होता है जिसकी वज़े से period जो होते हैं regular हो जाते हैं spicy food से दूर रहे है coffee, chai ये सब मत लीजे और cold drinks तो बिल्कुल मत पीजे अगर आपको ये regular period हो रहे हैं क्योंकि ये सब चीजे अगर आप लेंगी तो इन सब चीजों से क्या होगा न कि problem आपकी बढ़ेगी shout out नहीं होगी तो better है, खुद पर ध्यान देजे खाने पीने का ध्यान रखे ताकि आपकी ये problem solve हो सके क्योंकि period जो हैं वो एक girls की life में बहुत important role play करते हैं, जब आपको लगते हैं आप हर किसी को time दे रहे हैं तो क्यों न थोड़ा सा time, कुछ घंटे आप खुद के लिए भी निकालिए खुद के लिए भी कि खुद को क्या करना है खुद को क्या पसंद है, अपनी नापसंद पसंद का ध्यान रखे, खुद के लिए भी थोड़ा सा जीना सीखिए ताकि ये सारी problem आप पे हावी ना हो सके, क्योंकि अगर आप stress लेती हैं कुछ भी होगा तो इसका कही न कही असर आपके periods में होगा, अगर periods irregular बार-बार हो रहे हैं तो आपकी body में बहुत सारी problems create होने लगेंगी मालनी कि अगर आपको कोई भी reason नहीं है, नॉर्मल आपकी period irregular हो रहे हैं, लेकिन अगर आप इस चीज़ पे ध्यान नहीं देंगी इसको ऐसी जाने देंगी या इग्नोर करेंगी इस problem को, तो यह problem आगे चलके बहुत बड़ी हो जाएगी सो प्लीज इस चीज में भी थोड़ा सा खुद के लिए भी time निकालियो और इस चीज में भी थोड़ा सा ध्यान दीजे friends इस वीडियो में इतना ही मुझे ज़रूर बताएए कमेंट में कि आपको वीडियो कैसी लगी, तब तक के लिए बाए